यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है बानवेवा दिन आपकी विरासत चल्सिया Flower Show United Kingdom की शायद दुनिया की सबसे प्रसिद फूलों की प्रदर्शनी है जहां सभी द्वीपों के आगंतुक आकर्शित होते हैं यहां चार श्रेणी में पदक दिये जाते हैं इसके साथ साथ बगीचों और फूलों सबजियों के प्रदर्शकों के लिए नाइट पुरसकार एक बार मैंने एक व्यक्ती से की जाने वाली मुलाकात को सुना था जिसने अपनी सबजियों के लिए लगातार दस सालों तक सबदक जीता था उसकी सफलता का राज पूछे जाने पर उसने कहा मुझे अच्छा करना चाहिए लेकिन मैंने सर्वत्तम करना चुना है प्रेरीत पॉलूस लिखते हैं सिधता का लक्ष रखें दूसरा कुरंतियों 13 का 11 यह आदर्शवादी होने से बिलकुल अलग है आदर्शवादी होना एक व्यक्ति की विशेशता है जो दोश रहित और विशेश रूप से अधिक उच्छे माप दंड के प्रदर्शन का प्रयास करता है दूसरों के आकलन की चिंता ना करते हुए खुद के मुल्यांकन को अती महतपून समझता है इसमें असफलता के डर की और गलतियां करने की संभावना बनी रहती है इससे तनाव और निराशा हो सकती है और इसमें सुवसर खो देने का खत्रा बना रहता है परमेशवर के लोगों को हमेशा उच्छ उदेश रखने के लिए बुलाया गया है आदर्शवाद के खत्रे को टालते हुए पुराने नियम में परमेशवर ने उनके लोगों को विरासत में मिली शमता का आश्चरे जनक दर्शन दिखाया है नीतिवचन आठ का 22 से 31 तक आनंद पूरा होने का उद्देश रखें इश्चु चाहते हैं कि आपका आनंद पूरा हो जाए वह चाहते हैं कि आप पूरा आनंद ले उन्होंने कहा है मैंने ये बातें तुम से इसलिए कहीं कि मेरा आनंद तुम में बना रहे और तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए युहना 15 का 11 आज के लेखांच में व्यक्तिगत बुद्धी का वर्णन इशु के बारे में बताते हुए नए नियम में दोबारा किया गया है इशु आदि में पर्मेश्वर के साथ थे बुद्धी आनंदित नजर आती थी बुद्धी हर समय उसके सामने आनंदित रहती थी मैं उसकी बसाई हुई प्रत्वी से प्रसन्न थी और मेरा सुख मनिश्यों की संगत्ती से होता था नीतिवचन आठ का 30 और 31 यहाँ आनंद का उमडना है प्रसन्नता से परिपूर्ण होना यहाँ लगातार है हर समय यहाँ आनंद कहां से आता है पहले यहाँ परमेश्वर की उपस्थिती से आता है उनकी उपस्थिती में पद 30 दूसरा यहाँ दूसरों के साथ संबंद बनाने से आता है मनिश्य के परिवार से पद 31 तीसरा यहाँ परमेश्वर की रचना से आता है दुनिया की चीजों और प्राणियों से पद 31 परमेश्वर ने हमें आनन्द मनाने के लिए सभी अच्छी चीज़ें भरपूरी से दी हैं पहला तीमोतियूस 6 का 17 इश्वर ने परमेश्वर के साथ अपने संबंद का आनन महसूस किया धर्ती पर उनके जीवन में पिता ने उन्हें सशक्त किया अपना ध्यान इश्व पर लगाएं विश्वास की करता और सिध करने वाले इश्व की और ताक्ते रहें जिसने उस आनन्द के लिए क्रूस का दुख सहा इबरानियों 12 का 2 और 3 इश्व खुद के जीवन से हमें उचा उदेश रखने और कभी भी हलके में न मानने बल्कि दुख उठा कर भी हमेशा परमेश्वर की उपस्तिती का आनंद लेने का प्रयास करना सिखाते हैं प्रभू आपको धनिवाद क्योंकि आप चाहते हैं की आपका आनंद मेरा हो जाए और मेरा आनंद पूरा हो जाए मैं कभी भी कम में ना मानू इश्यू प्रेम का सर्वोत क्रष्ट उधारन है बलकि सांसारिक लोग भी इस बात को जानते हैं टाइम पत्रिका ने ऐसा कहा है इश्यू पश्चिमी दुनिया के इतिहास में पवित्रिता, निस्वार्थ और प्रेम का सबसे दिरगस्ताई उधारन है इश्यू आपसे प्रेम करते हैं वहाँ आपकी भौतिक जरूरतों का खयाल रखते हैं भोजन की तलाश में भीड को भूका भेजने के बजाए इश्यू ने अपने शिश्यों को उन्हें खाना खिलाने के लिए कहा चमतकारी रूप से एक बार फिर से हम 5000 लोगों को खाना खिलाने के लिए आते हैं पुनुरुधान के अलावा एक मात्र चमतकार जिससे सुसमाचार की चारों पुस्तकों में लिखा गया है यह हमें याद दिलाता है कि हम इशु को जो कुछ समर्पित करते हैं उस थोड़े से भी वह बहुत ज़ादा बना सकते हैं और यह कि वह हमें अपने चमतकारों में शामिल करते हैं यह बड़े सौभाकिय की बात है जब इशु ने पूछा तुम मुझे क्या कहते हो तब पत्रस ने उत्तर दिया परमेश्वर का मसी इशु उन्हें अपने मृत्यू इतिहास में पियार का सबसे बड़ा कारिय और पुनुरुथान के बारे में बताते हैं वह अपने शिशियों को उचा उद्देशे रखने के वह आपको तीन बातों के लिए बुलाते हैं जो साथ मिलकर दूसरों के प्रती प्रेम और इशु के प्रती प्रेम को समाविष्ट करते हैं नमबर एक, पाप न करना, पाप प्रेम का विपरीत है, अंग्रेजी में सिन, के बीच में आई अक्षर है, इशु कहते हैं, यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे, तो अपने आप से इनकार करे, परमेशुर आपको अपने जीवन में अलग-अलग त्याग करने के लिए कह सकते ह हैं, लेकिन हम सब को केवल एक बात करना जरूरी है, वो है पाप को त्यागना, हर दिन प्यार की चुनोती में खुद का इनकार करना जरूरी है, नमबर दो, कोई स्वार्थ नहीं, इशु कहते हैं, जो कोई मेरे पीछे आना चाहे, तो अपने आप से इनकार करे, और प्रत उसे बचाएगा, प्रभावशाली रूप से इशु हम से कहते हैं, आओ और मरो, आज क्रूस आशा का प्रतीक है, मगर तब यह दर्द, शरम, अपमान और अंत में ब्रत्यू का प्रतीक था, इशु ने कहा है कि यदि आप खुद की अभिलाशा का जीवन जीएंगे, यदि उसे खोएगा, परंत जो कोई मेरे लिए अपना प्राण खोएगा, वही उसे बचाएगा, प्रते दिन अपना क्रूस उठाए हुए मेरे पीछे हो ले, अपने प्राण गवाना प्रेम का सर्वश्रेष्ट कार्य है, सबसे पहले यह उधारन इशु ने स्थापित किया है, वह आपको और मुझे इस उधारन का अनुसरन करने के लिए बुलाते हैं, मुझसे मजबूती से चिपके रहो, पूरी तरह मेरे उधारन के अनुरूप रहो, और यदि जरूरत पड़े, तो मृत्यु में भी, नमबर तीन, कोई गोपनियता नहीं, इशु कहते हैं, जो प्रेम करते हैं, तो उनसे मत लज जाईए, कभी-कभी अपने होटों पर उनका नाम लेना भी एक बड़ी चुनाती बन जाती है, उनकी सिक्षा से मत लज जाईए, उनके शब्दों से, यदि आप चाहते हैं कि इशु आप पर गर्व करें, तो आपको उनके प्रती गर्व करना पड़ेगा, यदि आप लोगों से प्यार करते हैं, तो आप चाहेंगे कि लोग इशु के बारे में जानें, खुद इस बारे में कहते हुए मैं जानता हूँ कि मैं इन शेत्रों में कितनी बार कमजोर पड़ा हूँ, लेकिन सच्चा यहा है कि हमारे जीवन में करूं और आपके कुरूस को उठा कर आपके पीछे चलूं, आपके और आपके वचन के बारे में कहने से मैं कभी नलज जाओं, बलकि हमारे लिए आपकी मृत्यू का और फिर से जी उठने के सुसमाचार का प्रचार मैं साहस से करूं, पुराना नियम, गिंती 33 का 1 से 34 के 29 पवित्र आत्मा से परिपूर्ण उद्देश, यह लेखांश उस विरासत का उलेख करता है, जिसे परमेश्वर ने अपने लोगों को दिया है, हलांकि इन्हें साहस से स्थापित किया गया था, वे 40 वर्षों तक जंगल में भटकते रहे, परन्तु वे कभी भी विरासत का पूरा लाब नहीं उठा पाए, पॉलुस प्रेरितों के कार्य में प्रचार करते हुए समझाते हैं कि परमेश्वर ने अपने लोगों को उनकी विरासत के रूप में वह देश दे दिया था, प्रेरितों के कार्य 13 का 17 से 20, वह आगे कहते हैं और हम तुम्हें यह सुसमाच सुनाते हैं कि परमेश्वर ने इश्व को जिला कर वही प्रतिग्या हमारी संतान के लिए पूरी की है, जैसा दूसरे भजन में भी लिखा है कि तू मेरा प्रिये पुत्र है, आज मैं ही ने तुझे जनमाया है, अपने लोगों को कनान देश देने का परमेश्वर का वाइ परमेश्वर के वाइदे के स्थान में यह नए नियम के परमेश्वर के राज्जी की और इशारा करता है, परमेश्वर की उपस्थिती और राज्जी का शेत्र यह इश्यूग में परिपूर्ण हुआ है और जिसका आप अनुभव लेना शुरू कर सकते हैं, मसी में आपक आपको भविश्य में इस विरासत की प्रतीक्षा ही नहीं करनी है, बलकि आप इस विरासत का अनुभव इसी वक्त कर सकते हैं. जब तुमने सत्ति का वचन सुना, जो तुम्हारे उद्धार का सुसमाचार है और जिस पर तुमने विश्वास किया, प्रतिग्या किये हुए पवित्रात्मा की छाप लगी, वह उसके मोल लिये हुओं के छुटकारे के लिए हमारी मिरास का बयाना है. इफिसियों एक का तेरा और चवदा. बयाना के लिए ग्रीक शब्द अराबोन है, जिसका मतलब है नगत भुगतान. दूसरे शब्दों में आप इसका अनुभव करते हैं और अब यह उस विरासत का पूर्वाभास है जो कि पवित्रात्मा के द्वारा है. जब आप पवित्रात्मा में जीते हैं तो आपका जीवन फल उत्पन करता है जैसे प्रेम, आनंद, शांती, धीरज, क्रपा, भलाई, विश्वासियोगिता, नमरता और आत्मसयम. गलातियों 5 का 22. कम दरजे की श्रेष्टता में सहमत मत होईए, पवित्रात्मा से में काटे और हमारे पंजरों में कीलों के समान हो, मेरी मदद कीजिए कि मैं कभी भी दूसरे दरजे की श्रेष्टता से सहमत ना होने पाऊं, बलकि आपकी पवित्रात्मा के द्वारा उंचा और चुनौती पूर्ण उद्देश्य रखूं। पर ध्यान देने के लिए प्रोथसाहित करता है, अच्छी बात यह है कि जब हम जुले में समरली एस्टेट पहुंचते हैं और अपने तंबू गाड़ते हैं तो हमें तुरंत कहीं जाना नहीं पड़ता, उस देश को अपने अधिकार में लेकर उसमें निवास करना, क्यों छे दिनों के लिए तुम इस देश को चिट्टी डाल कर अपने कुलों के अनुसार बाट लेना, अर्ता जो कुल अधिक वाले हैं उन्हें अधिक और जो थोड़े वाले हैं उन्हें थोड़ा, पद चपन, यदि परमेशर के लोग तंबूओं में 40 वर्षों तक रह सकते है तो मुझे भी एक अफते तक रहने में दिकत नहीं होनी चाहिए, या अद्बत होगा कुड़कड़ाने की अनुमती नहीं है, आज का वचन उसने सबसे कहा यदि कोई मेरे पीचे आना चाहे तो अपने आप से इनकार करें और प्रती दिन अपना क्रूस उटाए हुए मेरे पीचे होले, लुका नौका तेईज